Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Apka Specific Person Apko Prem Se Yaad ker Raha Hai. आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे पॉइंट्स जानेंगे जिसकी मदद से हमें ये पता चल जाएगा कि क्या हमारा स्पेसिफिक पर्सन हमें प्रेम से याद कर रहा है या नहीं। कई बार ना जब हम रिलेशनशिप में किसी पर्सन के साथ होते हैं तो कई बार ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पे ना हम एक अलग फीलिंग अपने भीतर फील करते हैं और हम समझ नहीं पाते कि इस तरह की चीज़ें हमारे साथ क्यों हो रही है, आखिर क्यों हम ये सारी चीज़ें अपने भीतर फील कर रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट, अगर आपको अपने स्पेसिफिक पर्सन को याद करते हुए अचानक से खुशी सी फील हो रही है, आपके फेस पे स्माइल आ रही है, आपको अच्छा लग रहा है उसके बारे में सोचते हुए, मतलब कि जब आप उसके बारे में अपने मन में कुछ सोच रहे हो, कुछ पुरानी बातों को याद कर रहे हो ना, तो समझ जाइए कि इस मोमेंट पे Apka Specific Person भी ना आपके बारे में सोच रहा है, वो इंसान ना आपको प्रेम से याद कर रहा है, जिस कारण ना आपके साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और दूसरा पॉइंट, कई बार आप नोटिस करोगे कि अक्सर लोग आकर आपको किसी इंसान के बारे में पूछते हैं, उस इंसान के हालचाल आपसे पूछने की कोशिश करते हैं। अगर आपके स्पेसिफिक पर्सन के बारे में आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव या आपके जान पहचान के लोग पूछ रहे हैं ना आपसे कि वो इंसान कैसा है, किस तरह का है, अगर ये सारी बातें आपसे पूछी जा रही हैं तो समझ जाइए कि आपका कनेक्शन आपके स्पेसिफिक पर्सन के साथ इस वक्त ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जिस कारण लोग आकर आपके पास ये सारी चीज़ें आपसे पूछ रहे हैं, ये बातें आपसे पूछ रहे हैं और इस मोमेंट पे वो इंसान भी ना आपको बड़े प्रेम से याद कर रहा है। और तीसरा पॉइंट, कई बार आप फील करोगे कि अचानक आपके मन में ये फीलिंग आती है कि अब बस आपको अपने स्पेसिफिक पर्सन से बात ही नहीं करनी है, आपको इस इंसान के बारे में कुछ डिस्कशन ही नहीं करना है, कोई भी बातचीत नहीं करनी है, अब आप शांति चाहते हो। अगर ये सारी बातें आप अपने भीतर फील कर रहे हो ना तो समझ जाइए कि बहुत स्ट्रॉन्ग सी एनर्जी आप अपने स्पेसिफिक पर्सन की अपने भीतर फील कर रहे हो, एक बहुत स्ट्रॉन्ग सा कनेक्शन आप दोनों के बीच बन चुका है। Apka Specific Person आपको बड़े ही प्रेम से याद कर रहा है, जिस कारण ना कई बार आपकी एनर्जी ऐसी हो जाती है कि आप डिस्टर्ब होने लग जाते हो और जिस कारण ना आप चाहते हो कि कुछ देर के लिए आप उस एनर्जी से अलग हो जाओ, आप अकेले में समय बिताओ, इसीलिए आपका मन नहीं करता है कि आप उस इंसान से हर वक्त बात करो। और चौथा पॉइंट, कई बार ना आपको बिना मतलब के ही अपने स्पेसिफिक पर्सन पे गुस्सा आने लग जाता है। जी हाँ, आप फील करोगे कि कोई बात नहीं है, पर फिर भी आपके मन के अंदर उस इंसान के प्रति नाराज़गी है। अगर ये सारी चीज़ें आप अपने भीतर फील कर रहे हो ना तो समझ जाइए कि आपका कनेक्शन आपके स्पेसिफिक पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जिस कारण ना कई बार ये सारी फीलिंग्स आप अपने भीतर फील करने लग जाते हो। और ये सारी चीज़ें आपको ये बताने के लिए है कि Apka Specific Person भी ना आपको बड़े प्रेम से याद कर रहा है, वो इंसान ना हर वक्त आपके बारे में ही सोच रहा है। जब कोई इंसान आपके बारे में हर वक्त हर सेकंड सोचते रहता है ना तो हम उसकी एनर्जी से कई बार डिस्टर्ब होने लग जाते हैं और इसी तरह से डिस्टर्ब होने की वजह से ना हम कई बार इस तरह की चीज़ें अपने भीतर फील करते हैं। अगर ये सारी चीज़ें आप अपने भीतर फील कर रहे हो, अपने बिहेवियर में फील कर रहे हो ना, तो समझ जाइए कि वो दूर बैठा इंसान, वो दूर बैठा स्पेसिफिक पर्सन ना आपको बड़े प्रेम से याद कर रहा है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.